नमस्ते दोस्तों, केम छो मजामा। मैं Sanjay newterrecegardeningandvloge channel पर आपका स्वागत करता हूं। ये देखिए, ये प्लांट Cobscomb के है, जिसे मुर्गा फ्लावर भी कहते हैं, मुर्गा कलंगी कहते हैं, वेलवेट फ्लावर भी कहते हैं। सब जगह अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। बहुत ही सुंदर इसके ऊपर फ्लावर आते हैं, पिंक कलर के वेलवेट के। और अभी तो इसकी ड्रॉप वैरायटी भी आ गई है, जिसमें बहुत कलर ऑप्शन भी आपको मिल जाता है। तो ये देसी वाला है, ये प्लांट भी काफ़ी बड़ा होता है, इसमें फ्लावर की साइज़ भी बड़ी आती है। जिस हिसाब से आप जैसे गमले में लगाते हो, जैसे प्लांट की ग्रोथ होती है, वैसे वैसे इसमें फ्लावरिंग भी अच्छी होती है। तो आज मैं आपको इसी के बारे में जानकारी दूंगा कि इस प्लांट को आप किस तरह लगा सकते हो, कैसी मिट्टी में लगाना चाहिए, किस तरह देखभाल करनी चाहिए ताकि आपका प्लांट अच्छे से अच्छी ग्रोथ करे। तो उसी के बारे में आपको पूरी जानकारी दूंगा, तो आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो सबसे पहले मैं बताऊं तो इस प्लांट को आप सीड से किस टाइम लगा सकते हो। तो अभी बरसात का मौसम है, तो बरसात में ये सीड से आसानी से ग्रो हो जाता है। अब इस टाइम आप इसके सीड लगाओगे तो आपका प्लांट अच्छे से ग्रोथ करेगा और अच्छे इसमें फ्लावरिंग होगी और आपके पास सीड अच्छे से जर्मिनेट हो जाएंगे। तो अभी ये बेस्ट टाइम है इसके सीड लगाने का। तो सीड किस तरह लगाने हैं, कैसे मिट्टी में लगाने हैं, वो सबसे पहले तो इसके सीड है ना, वो आपको लगाने के लिए जो आपको मिट्टी लेनी है वो नॉर्मल गार्डन सॉइल या आपने पुराने गमले की मिट्टी, देखिए ये आपको मिट्टी दिख रही है, पुराने गमले की मिट्टी होनी चाहिए जिसमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र ना होना चाहिए, बस गार्डन सॉइल हो। अगर आपके वहाँ की गार्डन सॉइल ज़्यादा चिकनी है तो आप उसमें थोड़ा सा रिवर सैंड का इस्तेमाल कीजिए और ऐसा हो तो आप राइस हस्क का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये देखिए एकदम अच्छी सी भुरभुरी मिट्टी में आप इसके सीड डालिए। तो कोई भी प्लांट के आप सीड लगा रहे हो तो उसके लिए जो आप, अ, मिट्टी है उसमें आपको ज़्यादा फर्टिलाइज़र या फर्टिलाइज़र मिलाने की ज़रूरत नहीं है। बिना फर्टिलाइज़र वाली मिट्टी में आप सीड डालिए तो अच्छे से जर्मिनेट होंगे। क्योंकि अगर फर्टिलाइज़र वाली मिट्टी में आप सीड डालोगे तो क्या होता है कि इसके सीड है काफ़ी बार सीड ख़राब हो जाते हैं, सड़ जाते हैं। तो इसीलिए फर्टि-, फर्टिलाइज़र वाली मिट्टी में सीड नहीं डालने हैं। इससे अच्छा है कि आपको आप ऑलरेडी जो प्लांट आपके लगे हुए पहले जो दूसरे प्लांट उसके अंदर इसके सीड थोड़ी सी गुड़ाई करके डाल दीजिए तो अपने आप नए नए प्लांट निकल के आ जाएंगे। तो इस तरह से आपको सीड लगाना है। अब बात आती है, आप ये नर्सरी से ये प्लांट लेने जाओगे तो ड्रॉप वाली वैरायटी आती है, उसमें भी काफ़ी सारे प्लांट पर वो प्लांट है ना थोड़ी दिक्कत रहती है, जैसे ये बहुत हार्डी प्लांट रहते हैं, ये एक बार अपने गार्डन में आप इसको ऐड कर दोगे ना तो सालों साल बने रहते हैं और इसके सीड गिरते रहते हैं और अपने आप नए प्लांट निकलते रहते हैं। ये बहुत इजी टू ग्रोइंग जो देसी वाले रहते हैं, ये देसी वाले आपको दिख रहे हैं। इसकी लीव्स भी इस तरह से आती है, देखिए ग्रीन और बीच में पिंक डॉट्स रहते हैं इस तरह से, बहुत ही सुंदर फ्लावर वाला है। तो अब बात आती है कि आपके पास ये प्लांट लगा हुआ तो किस तरह की मिट्टी में आपको इसको रिपोर्ट करना है। मैंने ऑलरेडी काफ़ी प्लांट भी रिपोर्ट किए हैं, वो भी आपको दिखाता हूँ। तो किस तरह रिपोर्ट करना है और कैसे देखभाल करनी है, एक एक बात मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले इसके लिए जो मिट्टी बनानी है वो मिट्टी आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पे देखिए, ये मैंने कुछ प्लांट रिपोर्ट किए यहाँ पे, तो ये देख सकते हो। तो इसकी जो मिट्टी मैंने ली है, तो इस मिट्टी में लगभग साठ परसेंट गार्डन सॉइल ली है, दस परसेंट मैंने, दस से पंद्रह परसेंट मैंने इसमें गोबर की खाद मिलाई थी, दस परसेंट ड्राई हस्क मिलाए थे। और आपके वहाँ की मिट्टी अगर बहुत ज़्यादा चिकनी है तो आप दस परसेंट इसमें रिवर सैंड मिला दीजिए। और मैंने थोड़ा सा इसमें मिलाया था वर्मी कंपोस्ट। तो इस तरीके से मैंने इसकी मिट्टी तैयार की। मैं गोबर की खाद और वर्मी कंपोस्ट दोनों थोड़ा थोड़ा यूज़ कर लेता हूँ। मेरे पास वर्मी कंपोस्ट भी था तो वर्मी कंपोस्ट का भी इस्तेमाल किया था। आपके पास किचन वेस्ट है तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। फर्टिलाइज़र में क्या है कि इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं चाहिए, तो फर्टिलाइज़र बहुत कम मात्रा में आपको इस्तेमाल करना है। तो इस तरीके से आपको इसकी मिट्टी तैयार करनी है। आपको दिख रहे होंगे राइस हस्क जो चावल के छिलके है उसके टुकड़े यहाँ। तो राइस हस्क बहुत अच्छे रहते हैं क्योंकि ये हमारी मिट्टी को एकदम अच्छी सी भुरभुरी बना देते हैं। और दूसरा कि जो मिट्टी है, गमले की मिट्टी है, अगर हम छत पे गमले रख रहे हैं तो राइस हस्क की वजह से क्या है कि मिट्टी में वज़न ज़्यादा नहीं होता गमले में, तो इसीलिए राइस हस्क बहुत अच्छा रहता है। आपके पास कोकोपीट है तो कोकोपीट का थोड़ा इस्तेमाल कर सकते हो आप, ताकि क्या है मिट्टी में थोड़ा सा मॉइस्चर लेवल बना रहे। ज़्यादा कोकोपीट का इस्तेमाल नहीं, पाँच परसेंट के आसपास कोकोपीट का इस्तेमाल कीजिए, ज़्यादा कोकोपीट का इस्तेमाल मत कीजिए। तो इस तरीके से आप इसकी मिट्टी बनाइए। ये देखिए इसके अंदर ये मॉस रोज़ के सीड गिरे थे तो कितने ज़्यादा प्लांट निकल के आए हैं। तो मैं ऑलरेडी मॉस रोज़ तो निकाल देता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे हो जाते हैं। जब आप, आप कोई प्लांट लगा रहे हो तो उसके अंदर दूसरे प्लांट है तो उनको थोड़ा-थोड़ा अलग करके लगाना चाहिए। देखिए यहाँ पे दो प्लांट एक साथ है, तो ये छोटे-छोटे थे तो लगा दिए थे, तो इसको अलग-अलग लगाने से क्या है अच्छी ग्रोथ होगी। ये हटा दिया इसको, देखिए इस तरीके से, बहुत ही आसान तरीका है। आप इसको बस हटा के, ये देखिए यहाँ पे एक ग्रो बैग है नर्सरी वाली, उसमें बस मैं लगा दूंगा इसका।
अभी बरसात चालू है, बरसात गिरती है, कल रात को भी बारिश हुई थी, तो ऐसे में क्या है अच्छे से ये सेट हो जाएगा। बस ये देखिए, तो इस तरीके से आपको लगा देना है ना, इसको आपको ज़्यादा केयर करनी पड़ती है, कुछ नहीं, बस आसानी से ये लग जाते हैं। अब बात आती है कि इसको कैसी जगह पे प्लेस करना है, कितनी धूप चाहिए, कितना पानी चाहिए। तो इस प्लांट को आप ऐसी जगह पे रखिए जहाँ कम से कम इसको तीन चार घंटे की धूप मिले, एकदम शेड में नहीं रखना है, एकदम शेड में नहीं रखना है। अगर आपके वहाँ बारिश नहीं हो रही है और आपने रिपोर्ट किया छोटे छोटे बेबी प्लांट, तो आप धूप अगर ज़्यादा हो रही है तो थोड़ा शेड में रखिए। अगर बारिश हो रही है, ठंडा मौसम है, हो गया है, तो इसको तीन चार घंटे की धूप मिले वैसी जगह पे रखिए। जब रिपोर्टिंग के बाद एकदम प्लांट आपके सेट हो जाए उसके बाद चार पाँच घंटे की धूप मिलती है वैसी जगह पे रख दीजिए। अगर रिपोर्ट किया तुरंत धूप ज़्यादा आ रही है तो आपको क्या करना है, शेड में रख देना है। हफ्ते में आपके प्लांट सेट हो जाए उसके बाद आप इसको धूप में शिफ्ट कीजिए। हमारे यहाँ बारिश वाला मौसम है, ठंडा है मौसम अभी, तो मैंने देखिए यहाँ पे रख दिया है, तो प्लांट भी सेट हो गए हैं। देखिए दूसरे भी मैंने लगाए हैं,
ये देखिए चंपा का प्लांट लगा हुआ है, उसके साथ में भी मैंने लगाया है, यहाँ भी ये सेट हो गया है।
ये देखिए दो प्लांट इस गमले में भी लगाए थे। यहाँ साथ में मैंने मॉस रोज भी लगा दिए, मेरे पास येलो वाली थी तो उसकी भी कटिंग लगा दी है। तो कितने अच्छे से ये ग्रोथ कर रही है। तो मैंने बताया उस तरीके से आप मिट्टी बना के इस प्लांट को लगाओगे तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा ना। इसको बार बार आपको फिर रिपोर्ट करना है, वैसे एक बार छोटे छोटे बेबी प्लांट आप रिपोर्ट कर दोगे उसके बाद फर्टिलाइज़र भी इसमें नहीं देना है हमें ज़्यादा। एक बार जब मिट्टी बनाते हैं तब दस पंद्रह परसेंट गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट, किचन वेस्ट जो भी आपके पास है वो अच्छे से मिला दीजिए मिट्टी में। जब रिपोर्ट कर रहे हो तब छोटे छोटे बेबी प्लांट जब सीड से ग्रो करते हैं तब उस टाइम में फर्टिलाइज़र नहीं मिलाना है। जब रिपोर्ट करते हो बेबी प्लांट को तब फर्टिलाइज़र मिला के मिट्टी बनानी है। तो इस तरीके से आपको इसकी मिट्टी बना के तैयार करनी है, तो बहुत ही अच्छे से आपका प्लांट ग्रोथ करेगा और अच्छी फ्लावरिंग करेगा। तो इसके बारे में और कोई भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो। और आपको मेरा वीडियो और इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो फिर मैं आगे और वीडियो में मैं इसकी आपको ग्रोथ कैसी होती है, किस तरह प्लांट मैं दिखाता रहूँगा। तो आज के लिए इतना ही। Okay friends, bye.